Selling Price का क्या मतलब होता है या आज की वीडियो में सीख लेते हैं Selling Price का मतलब होता है वह राशी जिस पर किसी उतपाद या सेवा को ग्राहक को बेचा जाता है याने कि यह वह मुल्य है जो विक्रेता वस्तु के लिए निर्धारित करता है और इसमें आम तोर पर लागत मुल्य पर लाब की मात्रा जोड़ी जाती है और विक्री मुल्य बाजार की मांग, प्रतीस परधा याने कि competition और उतपादन लागत याने कि manufacturing cost जैसे कारकों से प्रभावित होता है याने कि कोई भी चीज जब हम किसी मुल्य पर बेचते हैं, मानले जी कोई चीज हमने 100 रुपय में बेची तो वो उसका selling price है जिसको हिंदी में हम बिक्री मुल्य कहते हैं और कोई भी चीज हमने मानले जी 80 रुपय में खरीदी है तो वो उसका हमारे लिए cost price है यानि उसका लागत मुल्य है लागत मतलब जितनी हमारी लागत आई जितना हमने पैसा लगाया वो हमारा लागत मुल्य यानि कि cost price और जिस price पर बेची वो हमारा selling price होता है यानि कि selling price is the amount of money at which a product or service is sold to the customer It is the price that the seller sets for the item and typically includes a profit margin over the cost price The selling price is influenced by factors such as market demand, competition and production costs यानि कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि कोई भी चीज जो होती है वो उसमें उसकी लागत मुल्य क्या है उस पर क्या-क्या चीज़ें और खर्चे आई हैं उसके बाद उसमें कितना लाभ जोडने के बाद फिर जो price होता है वो selling price होता है तो आई इसको कुछ हम example sentences से समझ लेते हैं चैसे कि आप यह कह सकते हैं The selling price of the jacket is $120 while the cost price was $80 यानि कि इस jacket का जो बिकरी मुल्य है वो $120 है जबकि लागत मुल्य असी डोलर था यानि कि हमने $80 में खरीदी $120 में बेच दी यानि कि हमें $40 का मुनाफ़ा हुआ या लाभ हुआ इंगलिश में से आप profit कह सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं To determine the final selling price, businesses often add a markup to the cost price यानि कि अंतिम बिकरी मुल्य ने धारित करने के लिए वेवसाय आम तोर पर लागत मुल्य पर एक markup जोड़ देते हैं यानि कि एक cost और जोड़ देते हैं जिससे उसमें लाभ अपराप्त हो या फिर आप कह सकते हैं Seasonal discounts can affect the selling price of products in retail यानि कि मौसमें छूट जो होती है वो खुद्रा में उत्पादों के बिकरी मुल्य को प्रभावित कर सकती है अब आप किसी भी word का मतलब Hindi और English में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें